Hello friends, welcome to Tipsindia. मैं Satish Kumar और आज हम डिस्कस करने वाले हैं circular motion के बारे में। जैसा कि आप सब स्टूडेंट जानते हो कि ये जो टॉपिक है circular motion का, ये टॉपिक किसी न किसी स्टूडेंट को कहीं ना कहीं हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करता है। तो आज हम इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं, चाहे टाइम 20 मिनट का लग जाए, लेकिन हम इसको बिल्कुल क्लियर करेंगे आज की इस वीडियो में और प्रूफ के साथ करेंगे कि इसमें कौन-कौन से एक्सेलरेशन काम करते हैं और इसमें कौन-कौन से फोर्सेस काम करेंगे, कौन-कौन सी इसमें टर्म्स होती हैं, किस-किस तरीके से वो काम करेंगे, हम टोटल इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं circular motion. तो सबसे पहले हम मानते हैं कि कोई भी पार्टिकल है या कोई भी ऑब्जेक्ट है वो किसी सर्कुलर पाथ पर चलता है कुछ ऐसे, और यहां से अगर ये इसका कुछ सेंटर है, ठीक है, कहूं कि इस पोजीशन ए से कोई पार्टिकल या बॉडी किसी time t is equal to zero से और स्टार्ट करता है अपना मोशन और इस तरफ यहां तक किसी time t is equal to T one पर किसी angular velocity ओमेगा वन से चलता है और कोई एंगल ट्रेवल करता है थीटा वन। वो यहां से आगे चलता है कुछ और चलते चलते किसी इस पोजीशन पर पहुंचता है किसी time t is equal to T two पर, और वेलोसिटी होगी इसकी angular velocity हो जाएगी ओमेगा टू, और जो एंगल ये ट्रेवल कर लेगा वो होगा इसका थीटा टू। ठीक है, ये एंगल हो जाएगा इसका थीटा टू। ये पोजीशन ए है, ये पोजीशन आप बी मान सकते हो, इस पोजीशन को आप सी मान सकते हो। तो यहां से ये जो ओ ए है ये रेफरेंस लाइन है, और जो थीटा वन है, थीटा वन मैं यहां लिख देता हूं कि जो थीटा वन है ये एंगुलर पोजीशन है, angular position of particle at T one. Theta two क्या है, angular position of particle at T two. ठीक है, ओ ए क्या है, रेफरेंस लाइन। तो यहां से अगर मैं कहूं कि theta two minus theta one is equal to del theta है, और इस टर्म्स को हम बोल देते हैं angular displacement, angular displacement. ठीक है, angular displacement. और angular displacement जो होता है ये डायमेंशन लेस होता है। इसको डायमेंशन लेस का मतलब ये हो गया कि आपने अगर एमएलटी फॉर्मूले पढ़े हों, निकालने सीखे हों, तो उसमें अगर डायमेंशन लेस कोई चीज है तो हम उसको इस तरीके से लिखते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन भी आया हुआ है angular displacement का, इसका एमएलटी फॉर्मूला बनाओ आप, तो आप इसका एमएलटी फॉर्मूला बता सकते हो M zero L zero T zero. ठीक, तो यहाँ से अगर मैं आगे चलता हूँ तो एक टर्म्स आती है average angular velocity, average angular velocity, average angular velocity. तो ये क्या होती है एवरेज angular velocity? देखिए हम वेलोसिटी अगर देखते हैं तो उसमें हम सिंपली डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम करते हैं, लेकिन अगर एवरेज angular velocity देखते हैं, angular velocity, तो यहाँ कहीं ना कहीं एंगल की बात होती है और मैं ये बोल सकता हूँ कि theta two minus theta one divide by T two minus T one, time से डिवाइड करते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं del theta by del T. और अगर मैं इसको एवरेज हटा दूँ इसका, तो एवरेज हटा देने के बाद ये बचती है आपकी सिर्फ angular velocity, या आप इसको बोल सकते हो इंस्टेंटेनियस angular velocity. तो वो क्या होगी, तो आपको पता है कि जब हमने वेलोसिटी पढ़ी थी उस टाइम हमने ये बताया था कि एवरेज, कोई भी एवरेज क्वांटिटी है वो इंस्टेंटेनियस कब बन जाती है, जब आपका जो टाइम पीरियड है वो टेंड्स टू जीरो करे। तो यहाँ से अगर ये time period tends to zero करेगा, या हम लिमिट रखते हैं टी की जगह टेंड्स टू जीरो, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो डेल थीटा है ये डी थीटा और जो डेल टी है ये डी टी बन जाएगा। तो यहाँ से डेल थीटा बाई या d theta by d T is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका angular velocity, और इस टर्म्स को आप बोल सकते हो एवरेज angular velocity. ये हो जाएगी आपकी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो इसके बाद एक टर्म्स आती है कि एवरेज angular acceleration क्या होता है। तो एवरेज angular acceleration क्या होगा ये भी आपको पता होना चाहिए। एवरेज angular acceleration तो ये होता है, आपको पता है, इसको आप डिनोट कर सकते हो अल्फा से, और ये होगा आपका वेलोसिटी बाय टाइम। और वेलोसिटी कौन सी, एंगुलर, क्योंकि angular acceleration की बात हो रही है तो omega two minus omega one divide by T two minus T one, और इसको आप लिख सकते हो del omega by del T. और ये जो आपको डिस्प्लेसमेंट है आपका, इस डिस्प्लेसमेंट की यूनिट भी आप लिख सकते हो, जो angular displacement है इसकी यूनिट होती है रेडियन, ये भी आप लिख सकते हो इसमें। तो यहाँ से अगर मैं कहूँ कि वेलोसिटी है, इस वेलोसिटी की यूनिट क्या होगी, तो आप बता सकते हो कि रेडियन पर सेकंड। और अगर मैं ये कहूँ कि एवरेज एक्सेलरेशन जो है angular acceleration, इसकी यूनिट क्या होगी, तो आप बता सकते हो कि रेडियन पर सेकंड स्क्वायर। तो इंस्टेंटेनियस अगर angular acceleration आप निकालो तो क्या होगा ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हमने अभी अभी इंस्टेंटेनियस angular velocity बताई थी। तो उसी तरीके से हम इसको लिख सकते हैं कि alpha is equal to d omega by D T. ठीक है, तो यहाँ से ये जो है टर्म्स ये आपको याद रखनी है कि एंगुलर में हम ये चीजें देख रहे हैं सारी, टोटल। तो यहाँ से ये भी आप बता सकते हो कि एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, एवरेज angular velocity और इंस्टेंटेनियस angular velocity क्या होगी, ये सारी टर्म्स आप याद रख सकते हो। और इसके बाद आपको अगर कोई बोल दे कि fundamental equation of rotational kinematics भी आपको बताओ, तो आप डायरेक्ट बता सकते हो। जैसे मैं बताऊं कि fundamental, fundamental equation of rotational kinematics, तो आपको पता है कि आपने फंडामेंटल इक्वेशन ऑफ मोशन निकाली थी, उसी तरीके से सेम टू सेम वहां जो हम इक्वेशन बना रहे थे सेम टू सेम इक्वेशन यहां बनानी है, लेकिन होनी चाहिए कुछ एंगुलर में। और एंगुलर का मतलब ये हो गया कि omega is equal to d theta by d t, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन बन गई। हम उसमें क्या निकाल रहे थे कि v is equal to d r by d t, velocity is equal to d r by d t निकाल रहे थे। यहां से अगर मैं अल्फा कहूं कि अल्फा क्या होगा या angular acceleration की बात करूं तो क्या हो जाएगा d omega by d t, ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो गई। और अगर आप इसी इक्वेशन को, अ, ऐसे कुछ चेंज करना चाहें, जैसे alpha is equal to d omega by d t, तो यहां से हम ये बोल सकते हैं कि डी ओमेगा जो है, ओमेगा की जगह हम d theta by d t कर सकते हैं। तो यहां से डी इंटू ये d theta by d t into d t, तो यहां से अल्फा की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी d square theta by d t square. तो ऐसे ही आप fundamental equation of rotational kinematics बना सकते हो। तो यहां से अब हम चलते हैं और देखते हैं कि circular motion में कौन-कौन से एक्सेलरेशन आपको मिलेंगे। तो यहां से मैं बोल सकता हूं कि there are, there are four types of acceleration in circular motion. वैसे बेसिकली, अ, आप तीन टाइप के एक्सेलरेशन बोल सकते हो, लेकिन फोर्थ, फोर्थ टाइप का जो एक्सेलरेशन है वो हमने निकाल लिया वैसे angular acceleration. तो हम जो बाकी बचे हुए तीन एक्सेलरेशन है उनको देखते हैं। सर-, circular motion, तो यहां से, अ, ये है आपका कुछ सर्कुलर पाथ, और मैं यहां से ये इसकी रेडियस है, मान लो कुछ आर रेडियस है, तो इस पर कौन-कौन से एक्सेलरेशन काम करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं कि यहां से जैसे आपने आपकी जो वेलोसिटी है वो हमेशा क्या होगी, इसके टेंजेंशियल होगी, बिल्कुल इसके टेंजेंशियल, और मैं वेलोसिटी मान लेता हूं कि v है। और यहां से इसमें जब आपका ये जो मोशन है इसमें कौन-कौन से एक्सेलरेशन होंगे, वो जो फर्स्ट एक्सेलरेशन होगा आपका वो होगा आपका centripetal acceleration, centripetal acceleration, ठीक है, centripetal acceleration होगा। ये क्या होता है centripetal acceleration, कि आप इसको ये बोल सकते हो कि it change direction of velocity, it change direction of velocity, ठीक है। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका A C is equal to V square by R. It means centripetal acceleration होता है वो वी स्क्वायर बाई आर होता है। यहां से अब हम इसका थोड़ा सा प्रूफ देख लेते हैं कि यहां से अगर मैं कहूं आपसे कि किसी पोजीशन या किसी time t is equal to zero पर कोई भी ऑब्जेक्ट यहां है और किसी time t is equal to T one पर वो ऑब्जेक्ट यहां चला गया, यहां से यहां, ठीक है। तो ये जो होगी ये भी आपकी आर ही होगी रेडियस, और ये जो एंगल होगा एंगल ये आपका हो जाएगा डी थीटा, क्योंकि बहुत कम टाइम पीरियड की मैं बात करता हूं, टाइम पीरियड है डी टी, टाइम पीरियड यहां से यहां तक चलने में लगा है, मान लो आपको डी टी टाइम लगा है, तो यहां से जब डी टी टाइम लगेगा तो ये जो सर ये दिखाई दे रही है आपको डिस्टेंस, ये डिस्टेंस है ये सर्कुलर ना होके आप इसको लीनियर बोल सकते हो, क्योंकि आपका जो एंगल है वो बिल्कुल छोटा है, डी, डी थीटा एंगल है। और यहां से अगर वेलोसिटी आप इसकी we one मानते हो तो यहां इसकी वेलोसिटी हो जाएगी मान लो कुछ we to. और अगर ये circular motion कांस्टेंट है तो कांस्टेंट होने की वजह से ये जो we one है ये इक्वल होगा we to के। तो यहां से अगर मैं इसको मैथमेटिकली देखना चाहूं या वेक्टर फॉर्म में इसको कुछ करके देखना चाहूं प्रूफ इसका, तो मैं ये बोल सकता हूं कि यहां से ये जो we one है और we to है इसको मैं पैरेलली शिफ्ट करके कुछ ऐसा बोल सकता हूं कि we one और we to, ठीक। तो ये वेक्टर हैं और यहां से ये जो है इसको आप बोल सकते हो डीवी, चेंज इन वेलोसिटी। तो सेम टू सेम अगर ये एंगल डी थीटा है तो इसके बीच का एंगल भी क्या होगा, डी थीटा। क्यों? क्योंकि ये जो, ये जो लाइन है इस लाइन के बिल्कुल परपेंडिकुलर ये लाइन है और इस लाइन के परपेंडिकुलर ये लाइन है, तो अगर जो एंगल इन दोनों के बीच में होगा वही एंगल इन दोनों के बीच में भी होगा। ये मैथमेटिकली आप जानते हैं इस चीज को। तो यहां से मैं इस ट्रायंगल को भी अगर लेता हूं तो मैं ये बोल सकता हूं कि आर और आर, ठीक है, यहां से ये आर और आर हो गया और ये आपका हो गया डेल आर या डी आर, ठीक है। अब आपको पता है कि ये एंगल भी क्या है, डी थीटा है, और एंगल अगर दोनों, दोनों ट्रायंगल में एंगल सेम है और यहां से जब एंगल सेम है तो आप ये बोल सकते हो कि दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। और सिमिलर ट्रायंगल होने के कारण ये इनकी जो एज है ये क्या होंगी, सेम रेशियो में। तो आप ये बोल सकते हो कि D R by R equal to यहां से डी वी बाई we, क्योंकि यहां से ये जो we one vector है ये इक्वल हो जाएगा वी के, और वो इक्वल है किसके, we to के, क्योंकि we one और we to का अगर मैग्नीट्यूड देखते हो तो कितना है वी, क्योंकि दोनों सेम है, इसलिए मैं यहां से बोल सकता हूं कि dv by we. और अगर इन दोनों को मैं किसी टाइम पीरियड dt से डिवाइड करता हूं तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि dr by dt क्या होता है, वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम क्या होता है, वेलोसिटी, आर ये है, यहां से dv by dt क्या हो गया, एक्सेलरेशन, लेकिन कौन सा, सेंट्रीपिटल, क्यों, क्योंकि ये डायरेक्शन चेंज करता है, और यहां से ये हो जाएगा आपके पास v, और इस इक्वेशन को हम डेवलप कर सकते हैं कि v square by r is equal to क्या है, centripetal acceleration, या आप ऐसे बोल सकते हो कि AC is equal to v square by r। तो ये आपका centripetal acceleration आया यहां से। दूसरा जो इसमें एक्सेलरेशन मिलेगा आपको circular motion में वो ये है, उसको आप बोल सकते हो, दूसरे एक्सेलरेशन को आप बोल सकते हो tangential acceleration, tangential, tangential acceleration, ठीक है। तो tangential acceleration को आप एटी से दिखा सकते हो। और ये क्या होता है, इसकी डेफिनेशन ये है कि it change the magnitude of velocity, it change the magnitude of velocity, magnitude of velocity, ठीक है। तो आप इसको मैथमेटिकली ये लिख सकते हो कि जो tangential acceleration है वो मैग्नीट्यूड चेंज करता है वेलोसिटी का। तो आप इसको मैथमेटिकली ये लिख सकते हो कि change in magnitude of velocity, change in magnitude of velocity per unit time. तो आप ये बोल सकते हो क्या हो गया ये tangential acceleration. तो जो थर्ड होता है वो होता है नेट एक्सेलरेशन। और ये जो नेट एक्सेलरेशन होगा ये क्या होगा कि अगर आपकी बॉडी circular motion में घूमती है और मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी चेंज करती है तो उन दोनों एक्सेलरेशन का, it means tangential acceleration और centripetal acceleration का जो रिजल्टेंट होगा उसको आप नेट एक्सेलरेशन बोलेंगे। तो यहां से मैं ये बोल सकता हूं कि जैसे ये आपकी कोई circular motion है और यहां से एक एक्सेलरेशन तो अंदर की तरफ होगा कौन सा, centripetal acceleration, और एक एक्सेलरेशन हो जाएगा कौन सा, tangential acceleration. और tangential acceleration आपको पता है जब वेलोसिटी आपकी ये है तो tangential acceleration क्या हो जाएगा इस साइड, और इस साइड जो एक्सेलरेशन हो जाएगा उन दोनों का, इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ होगा, कहीं बीच में, और आप इसको बोल सकते हैं ए नेट एक्सेलरेशन। और ये जो ए नेट है इसका फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूं डायरेक्ट लिख के कि ए नेट का एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, ए टी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, मतलब tangential acceleration का स्क्वायर प्लस centripetal acceleration का स्क्वायर। तो यहाँ से ये है आपका थर्ड एक्सेलरेशन। और जो फोर्थ एक्सेलरेशन है वो हमने डिस्कस कर लिया है, उसको हम बोलते हैं angular acceleration. ये रहा आपका angular acceleration. ठीक है, तो ये चार टाइप के एक्सेलरेशन मिलेंगे आपको circular motion में। और इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं, अ, फोर्सेज इन circular motion. तो circular motion में जो फोर्सेज की बात करते हैं तो नंबर वन हम लिख देते हैं कि सेंट्रिपिटल फोर्स। तो सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होता है उसकी डेफिनेशन आप, अ, लिख लो कि सेंट्रिपिटल फोर्स, अ, लिखो इसकी डेफिनेशन कि it is the force that is necessary to keep an object moving in a curved और circular path and that is directed inward toward centre. Inward toward centre मतलब सेंटर की तरफ जो डायरेक्टेड हो। और इसको, अ, ये अगर आप देखते हो तो ये कोई, अ, फोर्स नहीं है, बल्कि मैं ये बोलूँगा कि ये नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर है। ठीक है, तो यहाँ से इसका जो फॉर्मूला होगा वो फॉर्मूला होता है F is equal to M into centripetal acceleration. और यहाँ से आप इसको एम इज इक्वल टू या M V square by R लिख सकते हो। We square are आपको पता है, centripetal acceleration का फॉर्मूला हमने निकाला था अभी अभी। तो यहाँ से आप ये बोल सकते हो कि एम आर ओमेगा स्क्वायर। और आपको पता है कि ये जो ओमेगा स्क्वायर है ये क्या होता है, क्योंकि वेलोसिटी क्या होती है, we is equal to होती है आर ओमेगा। तो यहाँ से v is equal to R omega, तो यहाँ हमने इसकी वैल्यू पुट की और अपना आंसर आया है R M R omega square. तो कहीं भी अगर सेंट्रिपिटल फोर्स की बात करें तो उसका फॉर्मूला होगा M V square by R या फिर एम आर ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से, अ, जो दूसरा फोर्स है उसको हम बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और ये भी एक फिक्टिटियस फोर्स है, तो इसकी भी आप डेफिनेशन लिख सकते हो, लिखो इसकी डेफिनेशन, या आप इसको, अ, ये भी बोल सकते हो कि स्यूडो फोर्स। ठीक है, आप इसको स्यूडो फोर्स भी बोल सकते हो। ये हम इससे अगले जो लेक्चर करेंगे उनमें हम इसकी, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप इसकी, अ, डेफिनेशन देख लो कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है। तो लिखो centrifugal force is a fictitious force that is felt by an object moving in a curved और circular path that acts outwardly away from centre of rotation. ठीक है, मतलब सेंटर से जो बाहर की तरफ जो फोर्स होगा वो फोर्स हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बोलते हैं उस फोर्स को। ठीक है, तो यहाँ से इसका जो फॉर्मूला होगा वो फॉर्मूला सेम होगा M V square by R, क्योंकि ये, ये आप इसको बोल सकते हो कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स है उसका जस्ट अपोजिट फोर्स यही है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और इसका फॉर्मूला भी क्या होगा, यही होगा। आप इसको F is equal to M V square by R या एम आर ओमेगा स्क्वायर लिख सकते हो। तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, और आपको पता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को ही आप सूडो फोर्स भी बोल सकते हो, या सूडो फोर्स की डेफिनेशन भी आप ये बोल सकते हो कि It is also a fictitious force that is used to eliminate the combined और रिलेटिव मोशन ऑफ बॉडीज। ठीक है, तो ये आपके दो फोर्सेस थे, सेंट्रीपिटल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, या आप इसको स्यूडो फोर्स भी बोल सकते हो। इसका यूज हम लेंगे जो थर्ड यूनिट होगी अपनी इलेवेंथ क्लास की, उसके जो न्यूमेरिकल आएंगे उसमें हम इसका यूज लेने वाले हैं, क्योंकि इससे जो रिलेटिव मोशन है उसको हम एलिमिनेट कर देते हैं। ठीक, तो इसलिए ये आसान कर देता है बहुत बड़े बड़े न्यूमेरिकल्स को, तो इसको हम यूज में लेंगे। और ये जो है आपके पास linear quantity change into angular quantity, ये कैसे होगी ये आपको पता होना चाहिए। और अगर आपको ये नहीं पता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, मैं इसके लिए या इसका प्रूफ मैं आपको बता सकता हूं कि v equal to R omega कहां से आता है, क्यों आता है। ठीक है, ओके।